सत्य यूग में सत्य और सदाचार का स्वर्ण युगधं त्रेता यूग में श्री राम का जन्म हुआ तब अच्छाई और बुराई के बीच युद्ध हुआ द्वापर यूग में श्री कृष्ण का जन्म हुआ और विनाशत महाभारत हुआ और वर्तमान युग अंधकार व अराजक्ता का समय अर्धात कली होगा कली के प्रकोप से मनुष्य में काम, ग्रोध, मौह, लोब और अहंकार बढ़ता जाएगा और सारे मनुष्य अधर्मी हो जाएगे तब होगा श्री हरी विश्नों का कल की अवतार जो कली का अंधकर उर्ध धर्म की साफना करें लिए जो काम, ग्रोध, मेरो, मौह, हंकार मैं हू कली अब इस धर्धी पर सिर्थ मेरी ही पुझा होगी जाओ, जाओ, मनुष्यों के अंदर समारिक होकर उन्हें चचारी और अपका खर्मी बना दो जर्म केशden बना आख, मैं हुझा होग Mmm है आझ जाइ, है समस्क पर खिलागार, भदने खारिक ऑदने, वहां से बस्काते समय लिखे जा एंगार, भायवार, जब लिए लिए का थे पिलागार, तोड़ने, प्ल्हार में, नहां से बस्द्दक्ता उने, जिए रवने, नहां से रवादादा है, हुछाने, जा समय जब जब इस प्रिथ्वी पर बुराई बढ़ी है, कब तब श्री हरी विश्णु ने अवतार लेकर बुराई का अंत किया है, और इस युग में भी ऐसा ही होगा, इनका साथ स्वयं सातो चिरन जीनी देंगे, और धर्मती रक्षा करेंगे. जोग हम प्रिथ्षा कारां, प्ररी देंगे, और मैं का अंत किड़ते बुराई इनका साथ स्वय धिश्वादार, जरनो सब्सेत किया है, इस युग में बुराशी पलाई इनके, बुराई इनके, और इस इनका, प्रूप भी जिए doubts, आदार, इनका ओम पर ध्व्मती है, कि कंडि विष्नु नगायार सर्वलोग नगानातं कंडि विष्नु नगायार सर्वलोग नगानातं आप अपने विकारों को यंद्रित करें ताकि इस प्रिथ्वी पर धर्म का संतुलन बना रहे और कोई असुर्शक्ति उत्पन्न ना हो सके करें